तो कैसे हैं आप सभी लोग, उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। मैं काफ़ी बड़ा फ़ैन हूँ जापानीज़ anime का और मांगा का, मतलब वन पीस तो लाइफ लाइन है मेरे को, मांगा भी रीड करनी है और हर संडे anime देखना तो कंपलसरी है। तो सेम आपने भी कभी सोचा होगा कि अगर आप anime के फ़ैन हैं तो आप भी कभी ऐसी साइट बनाएं और मांगा की साइट बनाएं। तो मांगा की साइट के बारे में ऑलरेडी हम वीडियो बना सके बना चुके हैं कैसे आप ऑटोमेटिक तरह से मांगा की साइट बना सकते हैं। ऑटोमेटिकली अपलोड होगी मांगा, सिर्फ आपको उसमें भी कुछ नहीं करना है, सिर्फ एक बार साइट बनानी है। सेम आज हम बात करने वाले किस तरह से ऐसी वेबसाइट बना सकते हैं जिसमें ऑटोमेटिकली प्रीवियस सारे anime आ जाएं और लेटेस्ट anime आते रहें। ठीक है, कैसे सब बनेगी, कैसे ये साइट पूरी वर्क करेगी, सेम स्टाइल में। ऐसे यहाँ पे आपके पास स्लाइडर का ऑप्शन हो, नीचे ट्रेंडिंग ऑप्शन आ रहा हो, लेटेस्ट एपिसोड आ रहे हो, जैसे कि अभी यहाँ पे जो लेटेस्ट एपिसोड इसका आया है तो ये लेटेस्ट एपिसोड अभी आएगा या नहीं आएगा हम देखते हैं। चलिए ठीक है, तो मैं इसको यहाँ पे पिन कर देता हूँ। तो कोड आपको नीचे दिए गए लिंक पे मिल जाएगा, उस कोड फाइल को आपको लेना है और जाके अपलोड कर देना है। ठीक है, क्या इसके लिए मुझे कोई डाटाबेस की रिक्वायरमेंट नहीं, क्या मुझे इसके लिए कोई ए पी आई के लिए पे करना पड़ेगा? एक्चुअली नॉर्मली देखा जाए तो आपको कोई भी एनिमेशन ड्रामा या मूवीज़ के सेट बनाते हैं तो उसके लिए आपको ए पी आई के लिए पे करना पड़ता है और ए पी आई आती है अच्छी खासी, ठीक है, कि fifty to sixty dollar per month के हिसाब से। बट आपके लिए इस स्पीड में ना आपको कुछ डालना है, ए पी आई में ऑलरेडी आपकी इंटीग्रेटेड है। ठीक है, तो हम यहाँ पे गए, हम इसे एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। ठीक है, बहुत सबसे ईजीएस्ट इंस्टॉलेशन है। साइट सेटअप हो गई, यप साइट आपकी सेटअप हो गई। तो इसको हम ज़रा सा मूव कर देते हैं मेन फोल्डर में। ठीक है, तो आपकी ये साइट सेटअप हो चुकी है। ठीक है, आप साइट ओपन करके देख लेते हैं साइट सेटअप हुई है नहीं हुई है। ये देखिए, हाँ, आपकी प्रॉपर साइट सेटअप हो गई है। आप ये सब कुछ इमेजेस और ये सब बैकग्राउंड सब चेंज कर सकते हैं। ठीक है, सेम सेम स्टाइल पैटर्न में है। हाँ, अब यहाँ पे जैसे मैं क्लिक करूँगा, देखिए यहाँ पे वन पीस लिख के आ गया है मेरा। ठीक है, और बाकी जो भी मेरे हैं वो सब आते रहेंगे। स्पॉटलाइट टू पे चेंज आ गया, ब्लैक लॉक आ गया, हाँ ब्लू लॉक आ गया। ठीक है, तो सब फेवरेट anime आ गए हैं। ठीक है, और जैसे मैंने बताया लेटेस्ट एपिसोड आ रहा है या नहीं आ रहा है, ये देखिए यहाँ पे लेटेस्ट एपिसोड आ चुका है। ठीक है, सेकंड एपिसोड आ चुका है, एपिसोड टू आ चुका है। अब भैया आ गया, चलता भी है, क्वेश्चन तो ये भी है, तो हम इस पर क्लिक कर देते हैं। मेक श्योर आप इसका लिंक का ध्यान रखें। ठीक है, अभी मैं बहुत बेसिक बेसिक क्वेश्चन देख रहा हूँ और देख रहा हूँ एपिसोड टू चल रहा है। ठीक है, तो इस तरह से अब भैया इसमें चेंजेस कैसे होंगे, एडमिन पैनल क्या है, लोगो कैसे चेंज होगा, ये ज्वाइन now कैसे चेंज होगा। ठीक है, अब इससे हमें अर्निंग कैसे हम कर सकते हैं, ये भी क्वेश्चन आएगा, तो इसका भी सॉल्यूशन देना पड़ेगा, तो देते हैं। तो इसका सॉल्यूशन बहुत सिंपल है, आपको यहाँ पे जाना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पहले जाना है कॉन्फ़िग फाइल में। तो कॉन्फ़िग फाइल में जाने के बाद अब यहाँ पे आपके देखें यानी कि जो उसका नाम है मुझे चेंज करके यहाँ पे सिर्फ anime डालना है, ठीक है। मैंने यहाँ पे सेव किया। अब यहाँ पे आप देखिएगा, यहाँ पे देखिएगा और फुटर में देखिएगा, यहाँ पे मैं रीलोड कर देता हूँ, ठीक है। देखिए anime ग्रुप आ गया, ठीक है। तो अब जहाँ कहीं भी आपकी वेबसाइट का नाम होगा ऑटोमेटिकली हर जगह पे चेंज हो गया, आपको स्पेशल कुछ नहीं करना है, ठीक है। अब आता है नेक्स्ट कि सर्वर नेम, तो वेबसाइट यूआरएल उसने ऑटोमेटिकली आपकी ले ली, आप चाहे कोई भी एपिसोड खोलेंगे आप ही की साइट पे खुलेगा। ना आता है लोगो, तो इस लोकेशन पे जाकर आपको लोगो चेंज कर देना है, जो भी आपने लोगो बना रखा है, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ वो भी कैसे। अब यहाँ पे अपना एक्स वाई जेड अपना कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन डालनी है आपको, अब अपने ईमेल एड्रेस डाल दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे आपके सोशल मीडिया लिंक्स हैं, जैसे देखिए अब डिस्कॉर्ड का हो गया, रेडिट का हो गया, तो यहाँ पे आप अपने लिंक्स डाल दीजिए, ठीक है। आपके ऑटोमेटिक लिंक्स यहाँ से इंडिकेटेड हो जाएंगे, ठीक है। तो मैं ट्विटर की जगह पे यहाँ पे कुछ ऐसे नंबर डाल देता हूँ उल्टा सीधा, ठीक है। और मैं जैसे इस पर क्लिक करूँगा तो मैं उस लिंक पे पहुँच जाऊँगा, ठीक है, ठीक है, मैं वहाँ पहुँच गया। अब हम चलते हैं वापस कॉन्फ़िग फाइल में। तो यहाँ पे देखिए A P I automatically integrated है, ठीक है। तो आपको इसमें और कुछ नहीं करना है। अब क्वेश्चन आता है कि हम इसका जो स्टार्टिंग में स्लाइडर आया था वन पीस और स्पॉटलाइट पे, इसका कंटेंट चेंज करना है, इसकी इमेज चेंज करनी है, यहाँ पे दूसरा किसी चीज़ को लगाना चाहते हैं, कुछ हाईलाइट करना चाहते हैं, तो कैसे करेंगे, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अगर इमेज चेंज करनी है तो मैंने जैसे लोगों के लिए बताया था, यहाँ पे जाना है, ये देखिए यहाँ पे लोगों की इमेज, इस इमेज को आप चेंज कर देंगे। अब यहाँ पे ये वन पीस की इमेज ये रही, तो यहाँ पे स्लाइड नंबर वन पे होगा, कहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सारी स्लाइड्स की जो फोटोज़ हैं वो आपको मिल जाएंगी, तो आप इनको यहाँ से चेंज कर देंगे, आपका काम हो जाएगा। जो भी इमेजेस है वो देखिए यहाँ पे शो हो रही है, ठीक है। अब पहले कंटेंट चेंज करना है, तो कंटेंट चेंज करने के लिए आपको php पे जाना है। php पे जाने के बाद हम स्लाइड बार पे जाएंगे, ठीक है। तो फर्स्ट वाला वन पीस लिख के आ रहा है, ठीक है। तो T V series spotlight one, spotlight को हम इलेवन कर देते हैं और यहाँ पे नाइनटीन नाइन्टी को टू कर देते हैं। चेंज करने से एक एग्जांपल दिखा रहा हूँ, और रीलोड कर देते हैं, ठीक है। देखिए इलेवन हो गया, चेंज हो गया। तो आप अपने हिसाब से चेंज करेंगे, वहाँ पे आप इमेज चेंज करेंगे, आपके चेंज हो जाएंगे। आप गूगल एडसेंस से ऐड लगा सकते हैं, पूरे आप किसी भी सॉफ्टवेयर के थ्रू, किसी भी किसी भी सॉफ्टवेयर के थ्रू से आप एडिट कर सकते हैं, नोटपैड के थ्रू एडिट कर सकते हैं, आप विजुअल स्टूडियो के थ्रू एडिट कर सकते हैं, बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं, किसी के थ्रू भी आप एडिट कर सकते हैं। इन केस आप फेमिलियर नहीं है कोडिंग से, ठीक है, आपको सपोज यहाँ पे कोई एक ऐड लगाना है, यहाँ पे ऐड लगाना है, तो कोई भी एक आप डब्ल्यू थ्री ले लीजिए, कोई भी ले लीजिए, ठीक है। इमेज जनरेटर, ठीक है, मैंने यहाँ इमेज कोड जनरेटर आप ले लीजिए, बेसिकली वो आपका H T M L code generate कर देगा, आपको इमेज अपलोड करनी है, पिक्सल साइज सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो मैंने हज़ार डाल दिया और यहाँ पैंसठ और सिक्सटी फाइव डाल दिया, ठीक है। आपका जो भी साइज़ आपको लेना है इस तरह से वो कोड जनरेट करके आपको यहाँ पे दे देगा, ठीक है। और यहाँ पे अपनी इमेज का लिंक डाल देना है, ठीक है। अब हम यहाँ पे इसको कर देते हैं थर्टी थ्री और हम इस कोड को कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। अब हम इसको फुटर में डालना चाहते हैं, जस्ट एग्जांपल दिखा रहा हूँ, इसको अच्छे से डालना है आपको, मैं सिर्फ एग्जांपल के आपको दे रहा हूँ। आप कहीं पे पेस्ट कर दें, एकदम लास्ट में पेस्ट करेंगे हम टर्म्स एंड कंडीशन के बाद, ठीक है। यहाँ पे सही रहेगा। हमने अपना कोड डाल दिया, वैसे इतना कोड की रिक्वायरमेंट थी नहीं, हम जावास्क्रिप्ट से भी कर सकते थे काम, ठीक है। अब जो हमने इमेज लगाई है वो देखिए नीचे में डिस्प्ले हो रही है, ये हमारी इमेज आ गई। मैंने साइज़ अभी सही नहीं सेलेक्ट किया था, आप सही साइज़ लेंगे, आपको यहाँ पे लगानी है, इस एरिया में लगानी है, जहाँ पे भी लगानी है, आप वहाँ पे अपना आप प्लेसमेंट के थ्रू ऐड लगा सकते हैं, मतलब मैनुअल प्लेसमेंट के थ्रू ऐड लगा सकते हैं कोई इमेज, या आप चाहे तो गूगल एडसेंस के थ्रू लगा सकते हैं। तो उसमें क्या होगा कि आपको ऑटोमेटिकली, और सेकंड बात, ये सब कुछ थर्ड पार्टी लाइव चलता है तो आपके सर्वर पे कुछ भी नहीं आने वाला, बस थोड़ा सर्वर की स्पीड अच्छी होनी चाहिए, बस that's all, कोई ऐसी टेंशन वाली बात नहीं है। तो इस तरह से आप एक anime की वेबसाइट बना सकते हैं जो कि ऑटोमेटिकली आपके anime लोड करेगी। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। If you are anime lover तो एक लाइक और कमेंट तो बनता है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा स्क्रिप्ट का। मिलते हैं अगले वीडियो में।